हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब लोग दोस्तो आज हमें कैसा नाश्ता बनाएंगे जिसे आप नवरातरी में भी खा सकते हैं और नूर्मल डेस में भी बना कर खा सकते हैं खाने में ये बहुत ही tasty है ॉपर से बहुत ही ज्याद है क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही moist और ये जो नाश्टा है ना दोस्तो 5 मिनट में बन जाती है और बणाना तो यसे बहुत ही असान है तो चलिए नश्टा बनना शुरूर करते हैं और वीडियो पसंद आई ना आपको थोड़ी भी तो लाइक चरूर करिए आज हम जो नश्टा बनने वाले हैं उसमें हम साबोदाने को इस्तिमाल करेंगे तो हमने जो है फाइन पाउडर बना लिया है साबोदाने का अब हमने लिया है कद्दुकस में तीन चार साइड होते हैं तो जो सबसे बड़ा साइड होता है वह इस्तिमाल नहीं करना है इस बात का थ्यान रखना जो मीडियम वाला होती है वह इस्तिमाल करनी है तो हमने लिए हैं 4-5 कच्चे आलू और उनको हम कद्दुकस कर रहे हैं मीडियम वाले साइज से तो दूस्तो यही करना है मोटे साइड से कद्दुकस करेंगे तो बैंडंग नहीं मिलेगे बिखरा बिखरा नाश्ता बनेगे इसलिए मीडियम वाले से ही करना और कच्चे आलू हैं ये उबलेवे नहीं हैं कच्चे आलू का नास्ता बहुत टेस्टी बनता है अब दो तरीके से इस आलू को कद्दुकस कर सकते हैं या तो डारेक्ट पानी में ही इसको कद्दुकस कर लिना या फिर तुरंट कद्दुकस करते ही इसे ठंडे पानी में डाल देना नूर्मल पानी जो होता है ना उसमें डाल देना उससे यह होगा कि यह काला नहीं पड़ेगा और हमें आलू को काला नहीं करना है अब पानी में आलू को डालने के बाद दो तीन बार धुल लेना अच्छे से धोना ताकि इसका स्टार्च रिलीस हो जाए उसके बद सारे आलू को ऐसे निचोड लेना इस तरीके से जब अब नाश्टा बनाओगे न तो बहुती ज़दे क्रिस्पी बनेगा और अंदर से बहुती ज़दा मौस्ट बनेगा तो यह देख एकदम खिला खिला आलू हो गया है अच्छे से निचोड कर खिला खिला आलू बना कर तयार करना पानी नहीं होना चाहिए इसमें इस बात का ध्यान रखना और यह देखो यह जो है ना इसका पाउडर बनाना है तो पाउडर बना लिया हमने यह देखो यह पाउडर बन गई है असनी से पाउडर बन चाएगी एक तब फाइन पाउडर बनाना हमने चार से पांच आलू लिये हैं जिसके हिसाफ से हम इसमें तीन से चार टेबल स्पून डालेंगे साबदाने का पाउडर ठीक है और डालेंगे आथा जम्मजीरा तो दोस्तों जितनी चीज़े हम बता रहे हैं यह वह है जो फास्टिंग में हम खाता है लेकिन अगर वरत नहीं कर रहा है आप तो अपनी पसंद की मसाले इसमें चाल सकता है वरत के बिना अगर आप बनाता है न तो इसमें आप कॉन फ्राइ डाल कर बना लेना बहुत ही देस्टी बनता है तो हम तो वरत के लिए बना रहा है इसलिए हमने साबुदाना डाला है साबुदाने से क्या ना क्रिस्पी बहुत बनता है और बहुत देस्टी भी बनता है दूसरा आप इसे वरत में भी खा सकते हैं और नूर्मल डेस में भी खा सकते हैं साबुदना डालने के बाद जो पाउडर डाली है ना उसको डालने के बाद इसमें नमक, धन्या, पच्ची, हरी मिर्ची, नीबू का रस और काली मिर्ची के पाउडर जीरप ये सब डाल देना बस इतने से ही ये बहुत डेस्टी बनता है अब रतने बना रहे हैं तो घी डाला है हमने लेकिन अगर आप घी नहीं खाते हैं तो नूर्मल रिफाइंड ओिल डाल देना तो इसको मीडियम फ्लेम पर गरम करना अब देख रहे हैं हमने ज़्यादे तेल भी नहीं डाला है ऐसे नहीं है कि डीप फ्राइ करना है हलका हलका सही तेल डालना है ताकि ये शलो फ्राइ हो जाए तो तेल डालकर मीडियम फ्लेम पर गरम कर लीजिए और उसके बाद यह जो नाश्टा है इसको अपनी पसंद की शेफ दे देना गोल बनाना है तो गोल बना लो और इस तरीके से बनाना है तो ऐसे बना लो आप इसे कड़ाई में रखकर भी बना सकते हैं थोड़ा सा मिश्रन लेना और कढ़ाई में ऐसे रखके इस तरीकी से दबा देना असनी से शेप होल्डे कर लेगा और चारों तरप से अच्छा सा दिखाने के लिए किसी स्पेचुला की हेल्प से इसको इवन कर लेना बस इसी तरीकी से सारा नाष्टा बनाना है आपको और यह जो नाष्टा है वरत में अगर आप बनाते हैं तो नार्ल की चतनी मुफली की चतनी या फिर दही के साथ बहुत टेस्टी लगता है बस इसे बनाते हैं कुछ बातों का ध्यान रखना जो फ्लेम है वह मीडियम ही रखना मीडियम फ्लेम पर जब आप इसे पकाएंगे यह बहुत किस्ती बनेगा और अंदर से बहुत ही नरम होगा बहुत बढ़ी है नाष्टा है यह दोस्तों आपने इस तरीके का नाष्टा नहीं खाया होगा एक बार भी बना कर देखना आपको बहुत पसंद आएगा तो बस सारे नाष्टे को अलट पलट कर मीडियम फ्ले नहीं है और तेल भी जड़ा नहीं लगता है इसमें जितना तेल आप डाल रहे हैं ना शुरू में उतने तेल में ही आपका शारा नाष्टा बनकर तयार हो जाएगी कलर इसका अच्छा सा आ गई है दोनों तरफ से जब ऐसा कलर आ जाए तब आप इसे बाहर निकाल लेना देखें कितना क्रिस्पिय लग रहा है भौती मजदार है भौती तेस्टि है वरतने बना नहें तो बना लो और नूर्मल डेष्ट में बनाकर खाना चाहते हैं तो वैसे भी बना लीज़े कभी बनाओ जब कुछ लग खाने का मन करें हो जब ऐसा कलर आचाये तब बाहर नि तेस्टी लगने वाला है तो वरत हो या नूर्मल देश जब भी कुछ खाने का मन करे चटपटा सा तीखा सा तब आप ये नाश्टा बनाना बहुती क्रिस्पी बनता है आप ये जो टिक्किया है ये जो मिश्टन है इसको बनाकर फ्रीजर में स्टोर भी कर सकते हैं और जब और बहार निकाल कर शैलो फ्राइ करके एंजोई कर सकते हैं तो बस अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेर भी कर देना और एक बार अपने घर में ये टेस्टी क्रिस्पी नाश्टा जिरूर बनाना आपको बहुत पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो ल थैंक यू